हे दोस्तों नमस्कार एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल देव जी के ट्रिक्स में तो दोस्तों में आपका हिंदी का फुल टेस लगाएंगे थोड़ा फास्ट रहना है और आज आप लोग काउंटिंग करिएगा कितने कोशन आप लोग सही कर पा चले पहले का जवाब दीजे इसका राइट अंसर इन में से क्या हो जगा करा एक से अधिक प्रधान उपवाक होते हैं ये तो आपसन आपका गलत हो गया एक ही उद्धेश और एक ही विद्धे होता है मतलब आपसन जो आ रहा है वो आपका यहां पर कौन सा हो जगा सी एक सरल वाक्य हो गया तो आपसन क्या हो जगा सी नंबर हो जाएगा आगे बढ़ते हैं कोशन दिया गया है प्रतेक वर्ध का दूसरा और चौथा वर्ण क्या कहलाता है तो देख सकते हमने ब्याकरण में जो आपका हिंदी वर्ण माला है वीडियो आपको दिया था तो प् तो आप दूसर ए ओजगा महा प्रान बन जएगा ठीक है ए नंबर आगे बढ़ते हैं कोशन दिया गया है उचारण की द्रस्टी से संबल धोनी का कौन सा वर्णी करण है संबल धोनी का कौन सा वर्णी करण है थ्री का जवाब दीजे इसका राइट अंसर क्या होजगा चल जब कोई धोनी दो बिंजनों से युक्त हो जाएं तब वह संप्रक्त धोनी कहलाती है जैसे आपका संबल हो गया इसमें क्या है मा भी आपका दिया गया है हना क्या दिया है आपका मा है और आपका यहापर दिया गया है बाप दोनों ही क्या हो गए हैं आपके सयुक्त हो गए हैं इसलिए हम लोग संबल या संप्रक्ति धोनी कह सकते हैं आपका option क्या हो जेगा A number इसका right हो जाएगा क्लियर हो गया है आगे बढ़ते हैं question आप से गला पूछा गया है कि विपत धनजाल विपत जाल में कौन सी संदी है यहां पर बताईए विपत जनजाल विपत जाल में कौन सी संदी है चले यहां पर आपका 4 number चले 4 यहां पर आपका जवाब आ रहा है 4 बिलकुर सही है देख उपस्रग और प्रत्य अपन पर है यह यहां पर इसे तोड़ेंगा तो निकल कर आयेगा और इस के बाद इहां पर क्या निकलेगा आत्मानीकलेगा क्या निकलेगा यहां पर देखे option C हो जएगा मतलब राज होगा वो आपका कैसा होगा आधारा होगा तो option क्या होजगा आपका C नमबर होजगा आगे बढ़ते हैं question दिया गया है निमनिकित में से किस वाकी में परिमाण वाचक क्रिया विसेशन है देखे दिया गया है परिमाण वाचक क्रिया विसेशन चले बहुत अच्छे यहां पर देखे काफी लोगों की जवाब आ रहे हैं परिमाण इस बार बारिस में बहुत ओले पड़े हना तुम अच्छे खिला रही हो मतलब यहां पर जो सिक्स नंबर है तो सिक्स नंबर में कहरा है बहुत ओले पड़े तो यहां पर क्या हो गया आपका परिमाण वाचक क्रिया विसेशन ए नंबर आपका अराइट हो जएगा ठीक है चलिए आगे बढ़ते हैं दिया गया है मनो भावों को प्रकट करने वाले वे अविकारी सब्द जिसक जिनका वाकि में कोई सम्मंद नहीं रहता है उन्हें क्या कहते हैं तो देखो यहां पर दिया गया है मनो भावों को प्रकट करने वाले हैं तो यहां पर अविकारी भी दिया है तो क्या विकल्प पर तो हो नहीं सकता है समुच्य भी नहीं हो सकता है अनुबद धनी होगा तो option क्या होगा C number 20 मेद बोधा क्योंकि विसम्याद में हर्स सोक कई प्रकार के हाँ पर कह सकते हैं मनोभाव विकार यहाँ पर हो सकते हैं प्रवल विरोधी थे वहां कि सरुनाम का कौन सा प्रकार है वे भरस्टा चार के प्रवल विरोधी थे आठ का जवाब दीजेगा चले काफी लोगों के जवाब आने सुरो हो गये हैं और देखो यहां पर सम्मंद दिया है निश्चे वाचक है निजवाचक और आपका दिया है यह दिये गए हों यह क्या होते है धालका इसे प्रवल वाचक सरुनाम होते हैं तो आपका अंसर जो बनेगा वहाब दिए नबर नोर इसे बना लिए हैं अर्थाद देश में है ऊत्पण हुआ है जिनको हम लोग पहचान भी नहीं पाते हैं अर्थां यहां पर आंपको हो approached हो जाते हैं यहां अर्था मितलें की जा ज़ता है चलता है, आई से सवासितिहा है, पता कहां से निकल कराया है, आगे बढ़ते हैं कोशन दिया गया है नियत और नियत सब्द युगम के सही अर्थ आपको बताना है देखो नियत मतलब क्या होता है और नियत मतलब क्या होता है आप सभी का जवाब सही होना चाहिए तो देखो यहाँ पर नियत नियत मतलब होता है यहाँ पर निश्चित और निय आलोचकों के अनुरूप हमें अपनी रचना में परिवर्तन करना होगा इस वाक्य में किसी एक सब्द का संदर्ब और भाव के दिरस्टी से उप्युक्त प्रियोग नहीं हुआ है उस सब्द का चेन करना है तो थोड़ा सा ये लोजिकल है पढ़ने के इसाफ से लेकिन आप लोगों को यहाँ पर पॉइंट को समझेंगे तो अंसर आपका सामने निकल कर यहाँ पर आजाएगा मतलब यहाँ पर कहसकते है वाकि में जो अनुरूप है क्या अनुरूप है यह उपयोगत नहीं है इस सब्दों यह सब्ध şudasit किसी वस्त के आकार या रूप के लिए प्रियोगत होता है तो आज़ेख समझेगा आराम से हमने समझा भी दिया है अगे बढ़ते हैं कोशन आपसे दि कौन सी वरती है अब आप चल सकते हैं माप करिए अब आप चल सकते हैं वाक्त में कौन सी वरती है बारा नंबर का जवाब दीजेगा बारा नंबर में तो देखें यहाँ पर कुछ लोग जवाब दे रहे हैं A नंबर कुछ लोग जवाब दे रहे हैं B नंबर लेकिन इसका र नमबर आपका राइट हो जेगा ए नमबर आगे बढ़ते हैं कोश्चन आप से दिया गया है यदि हिंदी प्रस्णवाचक वाकिका उत्तर हा या नामे दिया जा सके तो उसका अंग्रीजी अनुवाद करते समय वाकि शुरू होता है अब आप लोगों को इंगलीज पढ़ाय इसका अंग्रीजी अनुवाद जो बनेगा इसका अंग्रीजी अनुवाद बनेगा वाका क्या बन सकता है तो देखें यहां पर थेखें यहां पर आवर ड्यूटी दिया है ल丁पव भीए नंप जिसका राइठ बनेगा तो काॉनस बनेगा शी नंपर आपको बनेगा ए नंबर नहीं क्या है है आगे बढ़ते हैं कोशन आप सिगला दिया गया है यहां पर देख सकते हैं दिया गया है ए वलगर माइंड इज वन हूँ उड़ लाइक टू कमांड इस्टीड आफ आस्किंग और रिक्वेस्टिंग तो देखो इसका पूछा गया है इसका हिंदी अनुआत क्या हो जेगा तो देखिएगा अगर आपको आता है तो कोई बात नहीं आता है तो इसक्रीन सोर लीजेगा यहां पर देखिए पंदरा का जो आपका अंसर बनेगा वह आपको बन जाएगा बी नंबर यह है आपका एक असिस्ट व्यक्ति वा होता है जो कहने या प्रार्थ्रा करने की अब आपका कोईशन आ चुका है लिप चिन्हों के क्रमबद्य समू को क्या कहते हैं चले यहां पर बताएगा लिप चिन्हों के क्रमबद्य समू को क्या कहते हैं 16 नंबर में चले 16 का ओप्सन यहां पर आ रहा है B नंबर और D नंबर याद रखेगा लिप चिन्हों के क्रम नहीं किया जाता है देखिए 17 नंबर में तो देखो यहां पर दिखे जो अंक और अहा है हना इनका प्रियोग हम लोग क्या करते हैं मात्राओं की इसाफ से करते हैं लेकिन इनका समावे स्वर में नहीं किया जाता है तो आपसन आपका बी नमबर अंक और अहा इनका राइट अंसर हो जाएगा जिने अयोग गिवाह कहते हैं ठीक है आगे बढ़ते हैं क्वेशन आपसे दिया गया है संस्क्रत से हिंदी में प्रियुक्त मूल सब्द से वर्तमान इस्थाई तदभर रूप तक पहुचने के मध में संस्कत के असुद्य तूटे फूटे सुरूप में प्रियुक्त होने बारे सब्द क्या कहलाते हैं परिभासा को थोड़ा कठिन समझ दिया गया है लेकिन अपने लेग में जो गर हम आपको बताएं कि जो संस्कत के आपके बिगड़े हुए रूप होते हैं उन्हें क्या कहते हैं तो बिगड़े हुए रूप को कहते हैं लिकन यहाँ पर दिया गया एक पॉइंट और भी दिय दिया गया है आगे बढ़ते हैं कोशन आपसे दिया गया है कि सब्द परकार क्याधार पर मनुस्यता सब्दों का कौनसा भेद होता है सब्द परकार के अधार पर मनुसिता ये कैसा भेद है गुणवाचक है जातिवाचक है भावाचक है प्रणार्थक है 19 नमर में चले कुछ लोग जवाब दे रहे हैं सी नमर देखो यहाँ पर बिल्कुछ सही है क्योंकि आपर मनुसिता दिया है हमने बताया था अगर जब थ जिसने चले यहाँ पर दे सकते हैं काफी लोग जवाब दे रहे हैं 20 नमर में ऑप्सन जो हो जाएगा सी नमर जितेंद्री कहा जाता है क्या इंद्रियों को जित लिया है इंद्र जीत की बात नहीं कह रहा है यहाँ पर इंद्रियों की बात कह रहा है और इंद्रियों को ज अगला पॉर्शन दिया है तन सब्दका लिंग निर्धारन कीजिए तन सब्दका लिंग निर्धारन आपको करना है अब देखे हमने आपको तया था सबसे सिंपल होता है लिंग निर्धारन करना हमने आपको तया था जैसे एक पॉइंट हमने बता दिया कैसा और एक पॉइं कैसी अब देखो अगर आप से पूछे रोटी कैसा है तो क्या होगे कि सर रोटी कैसा नहीं होता है कैसी होती है ना तो आप कहेंगे रोटी कैसी है तो रोटी क्या हो गया इस त्रिलिंग हना अगर हम आप से बोले पानी पानी कैसी है तो आप कोगे सर पानी कैसी नहीं होता है पानी कैसा है तो मतलब पानी जो होता है वो पुर्लिंग होता है अब यहां पर देशकते हैं तन कैसा है या तन कैसी है क्या बोलेंगे यहां पर इसे क्या बोलेंगे तन कैसी है कैसा है तो तन कैसा है यह नस्वर है अर्था तो आप्सन यह हो जाएगा यह पुर्लिंग हो जा वाचक में आता है याद रिखे उत्तम पुरुसरुनाम जो कि आपका आता है पुरुस वाचक में तो आप सुन क्या होगा बी नमबर है और राइट हो जाएगा आगे बढ़ते हैं क्वेशन आप से दिया गया है कंचन एक क्रसांगनी यूती है इस वाक में कौन सी है तोड़ा सा कठी आपको हो सकता है एक कोशन आप लोगो प्रयास करिये किसका राइट अंशर क्या हो सकता है तोच यहां पर जिक्कत है नहीं होना चाहिए और गाह में बड़ी एकी मात्रा होनी चाहिए अर्थात इनी के इस्थान पर ई आएगा इस कारण से सब धनीरमाल की असुद्धी थी और सनप का डी हो जाएगा आगे बढ़ते कोशन आप सिगला पूछा गया है चले निमनिकित में से कौन सा आपचारिक पत्र का उधारन है यह बताए अपचारिक पत्र क्या होते हैं अनौपचारिक पत्र किसे का जाता है यहां पर देखे अनौपचारिक पत्र किसे कहते हैं 25 में चले देखे यहां पर जब क्या होता है साधी की बात होती है या कोई निमंतरन की बात होती है हना यहां पर बहन क न precisamente बिवा में सामिल होने के लिए मित्र को लिखा गया जो पत्र है इसे बोलते अनवचारिक पत्र था थात जों आपके रिस्तेदारों की बात होती है घर परिवार की बात होती है जो हम लोग पत्र Likतay है उन्हें अनवचार्द का सब्सकीbor बनेका बढ़ता है और पूरा त कर सकति हैं अगर टर गई कोई काम करक क्यों है ना itself को बोलती है क्या लगू बोलते हैं की यहां पर इनकी संख्या होती है कितनी option बनेगा भी इनकी संख्या होती है चार होती है यहाँ पर छोटा छोटी छोटा हूँ और आपका होता है रिसी तीन प्रियार से option हो जएगा यहाँ पर बे नमबर आगे बढ़ते हैं क्वेशन दिया गया है कि जिन सामसिक सब्दों में पहला पद संख् आपको बेक्त करने वाला विसेशन होता है वे सब्द क्या कहलाते है तो देखो आपको पढ़ाया गया होगा समास है ना समास में का गया है जिसका पहला पत संख्यावाची हो वो होता है आपका कौन सा दिकुष समास होता है जो संख्यावाची होता है ठीक है दुन्द समास क् से योजक चिन लगा होता है जैसे घास फूस हना कपड़ा लगता तो जब कपड़ा लगता लिखते हैं तो बीच में डायस लिख देते हैं जैसे भाई बहन तो भाई बहन के बीच में क्या होता है योजक चिन होता है तो ये क्या होते हैं दोनों ही पत क्या होते हैं प्रधान करना है अब यहाँ पर देखे कोई भी एक सब्द को उठाईए उससे तीन बार बोलिले सुहाऊना देखो इसको बोलने से तो प्रतित हो गया कि यहाँ पर क्या रहा है सुहाऊना हनना सुहाऊना लिखाई आए सब्दा-रह और छलिया यह कौन सा जाएगा यहां पर D number आपका राइट हो ज़ेगा किलियर है आगे बढ़ते हैं क्वेशन दिया गया है अल्मारी कौन सी भासा का सब्द है अर्था जो आप लोग अल्मारी बोलते हो ना बहुत लोग दो से अल्मीरा भी कहते हैं जो कि सुद्धता होती है अब बता यह अलमारी जो है वो कौन सी भासा का सब्द है 29 का अंसर यहाँ पर सही क्या होजेगा चलिए अलमारी पुर्तगाली है विलकुर सही है यहाँ पर जिसका अंसर आ रहा है भी नमबर पुर्तगाली होजेगा देखिए पुर्तगाली के अगर हम बात करते हैं कुछ पॉइंट भी होती है क्लिये बना लुक स्वेरे में लर्फ मarर इमड़ा खलाए आधार पुम्च सब्सक्राइब डीके हीरा के वाक्यों का और ऑरगी करन कितने आधारे हैं यहांपर पूछा वाक्यों का व्रगी करन कितने अधारों पर कियासा है यहाँ पर 30 नमबर में देखो वाक्यों के अगर जब भी बात कर दे तब आप को अंसर लगाना है कितना तो यहाँ पर 2 हो जाएगा 30 कंसर बनेगा कौन सा 2 तो यह वाक्य क्या होते हैं एक होता है रचना के आधार पर दूसरा होता है अर्थ की आधार पर होता है अगर यह आपको बताना चाहिए था कि आठ प्रकार होते हैं विदिवाचक, निसेदवाचक, अग्यावाचक, प्रशनवाचक, बिस्मयवाचक, संदेवाचक, इच्छावाचक और आपका संकेत वाचक तो यह तीरों पॉइंट आपको नोट कर लेना है जो हमने आपको बताया है क्यो चूरन का तस्वरूप क्या होता है चूरन का तस्वरूप क्या होता है चूरन का तस्वरूप क्या होता है चूरन का तस्वरूप चलिए तो यहाँ पर होता है चूरन का तस्वरूप क्या होता है यहाँ पर लगाना है चूरन का होता है चूरन तो आपका बीनमबर राइट हो जाएगा अगला दिया है सूर का अनेकार्थी सब्द नहीं है सूर का अनेकार्थी सब्द आपका नहीं है देको सूर मतलब क्या होता है सूर मतलब होता है जो बोलते हैं न सूर वीर ये तो होता ही होता है इसके बाद यहाँ पर सूरे मतलब सूरी भी हो जाएगा फिर यहाँ पर देखो माया नहीं होता है इसका option बनेगा भी कि सूर कानेकार्थी सब्द माया नहीं होता है लेकिन यहाँ पर विष्णु होता है वीर होता है सूरी भी होता है option जाएगा आपका बी नमबर ठीक है कुछ लोगों ने जवाब दे भी दिया है बहुत इस बीड के साथ तो दीखे यहाँ पर टिपड़ी तो सही दिया गया है जुद्सना भी सही दिया है मारतन भी सही है यहाँ पर जुद्धिया गया है भासकर वही भासकर में गलती क्या है भासकर को किस प्रकास लिखा भासकर को कैसे लिखेंगे तो जब भासकर लिखते हैं हम लोगों तो यहाँ पर आधा सा का प्रियोग होता है इस प्रकास से तो भासकर इस प्रकास से बन जाता है तो आपसन हो गया यहाँ पर C number आगे बढ़ते हैं कोशेन आप सिगला पूछा गया है हिंदी साहित्य के प्रियोगवाद के प्रवर्तक नाम है चलिए यहाँ पर बताईए हिंदी साहित्य के प्रियोगवाद के प्रवर्तक का नाम इनमें से कौन हो जाएगा याद रखेगा प्रियोगवाद के प्रवर्तक का नाम क्या है यहाँ पर देखे आप कंसर हो जाएगा भी नमबर ये अग्यें हैं कौन है आपके अग्यें सचिदानंद हीरानंद वात्यान अग्येंगें इनका पुरा नाम होता है ऑपसिन आपका भी हो जाएगा आगे बढ़ते हैं कुर्सन आपसे दिया गया है करकस का वी लूम नीचे दिये गया विकल्पों में से चुनना है करकस का विलोम क्या होता है चलिए करकस के गर बात करते हैं तो मतलब क्या होता है किसी किसी की वांड़ी होती है बहुत खुनखार होती है ना तर बहुत करकस अवाज होती है लेकिन किसी की वांड़ी बहुत मदूर होती है अर्थातियां पर कहीशक्ते हैं विलोम पुछा गया था तो आपका जवाब होगा D number V number हो जाएगा करकस का विलोम V number हो जाएगा आगे बढ़ते हैं क्सहण दिया गया है सुद दिवाकि का चेंट करना है यहाँ पर दिवाकि अब बताइए सुद कौन हो सकता है परवत का सिखर उंचे हैं देखो परवत का सिखर उंचे हैं इसके अंसार से परवत के सिखर होना चाहिए परवत के सिखर उंचे हैं कौन सा यहाँ पर 37 को अप्शन देखे D वाला कि परवत के सिखर उंचे हैं और संदी आपका राइट हो गया आगे बढ़ते हैं कोशन आप से दिया है निमनखित में से पुल्लिंग सब्द आपका नहीं है यहाँ पर पुल्लिंग सब्द नहीं है तो आप पुल्लिंग सब्द की पहचान करिये और जिन लोगों ने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक वाला बटन भी दवा दिजेगा चलिए उलिंक सब्द आपका नहीं है आपसे पूछा है रतन मोती नकल और आपका बचपन थोड़ा सा थोड़ा सा सूचने वाला एक क्वेश्चन है क्योंकि गलती यहां से हो जाती है दिको रतन कैसा है सही है मोती कैसा है अना बचपन कैसा है लेकिन नकल कैसी है नकल कैसी भ बैइ, हमाई, तुम मतलब क्या होता है, नकल, मतलब क्या होती, कैसी है, तो आप्सेंस ही हो गए, ये पुर्लिंग नहीं है, ये स्ट्रिलिंग है, ठीक है, आगे बढ़ते हैं, निम्लिखित पद एक प्रत्य लगाने से बने है, इन में से कौन सा पद आपका गलत दिया गया ह मतलब यहाँ आपकर कह रहा है एक प्रत्थे लगाने से बना है औह गलत आपको बताना है कौन है दैविक, मानेसिक, मौखिक और आपका अधिक अब आप बताईए यहाँ पर कौन सा पॉइंट आपका गलत दिया गया है हुँनतारिस नमबर में तो देखें यहाँ पर आपका दिया गया है D वाला अधिक कौन सा यहाँ पर D नमर तुक्का मतलगाएगा तुक्का मतलगाएगा क्योंकि अधिक सब्द एक प्रत्या नहीं बना है तो आप सुनडी होगा ठीकें आगे बढ़ते हैं कोशन दिया गया है हमें अपने अधिकारों और कर्तब्यों के परती होना चाहिए यह बताए हमें अपने अधिकारों और कर्तब्यों के वीच होना चाहिए कैसा होना चाहिए यहाँ पर दूआ मतलब दूआ मांगना चाहिए क्या सजग रहना चाहिए, चारचांद रगाना चाहिए या आखे फिर लेना चाहिए यहाँ पर देखे, चालिस का अंसर लगबागा गया है, सजग रहना चाहिए मतलब हमें अपने अधिकारों और कर्तिब्बों के परती सजग रहना चाहिए तो option क्या बनेगा यहाँ पर B number right हो जाएगा अगला question दिया गया है यह राम चरित मानस में कांड का सही करम क्या है अब आप बताइए भई देखो 40 question हम यहाँ पर grammar के हो और कुछ question हमने हिंदी साइट की भी रखे है आप बताइए भई राम चरित मानस में जो कांड होते हैं मतलब कितने होते हैं कांड तो आपके साथ कांड होते हैं अब आप बताइए कौन कौन सा कांड पहले आता है फिर कौन कौन सा बाद में आता है चले तो देखे यहाँ पर आपका अंसर क्या बन सकता है चले देखे 258 का option हो जाएगा कौनसा सबसे पहले बालक हना बाल कांड हो गया फिर इसके बाद अजग्ध्या के लीला होती है फिर सुन्दर कांड होता है फिर लंका कांड होता है अब देख लिजेगा और इसका screen shot ले लिजेगा हना आपके काम भी आ जाएगा कि तुलसी दा कांड है याद देखे बाल कांड ठीके ना अगला point आप से दिया गया था कि जब सके सबसे छोटा कांड कौनसा है तो आपका किसकिंधा कांड जो है वो आपका सबसे छोटा है इसकी रचना याद रखे रामचरित मानस की रचना कितने दुनों में हुई थी दो वर्स सात मह इना 26 दिन में इसकी रचना की गई थी याद रखे रामचरित मानस की रचना दो वर्स सात महा 26 दिन में हुई थी इन सात कांडों का क्रम क्या है बार कांड अयोध्या कांड अरंड कांड किसकिंधा कांड सुन्दर कांड लंका कांड फिर आता है उत्तर कांड आता है अब प्रियाद रखे किसकिंधा कांड की रचना कासी में होई थी क्या होई थी कासी में होई थी तो इसका स्क्रेंश लीजे और सवी लोग अपने मॉइल के स्टेटस में लगाए ठीक है ताकि आपके पड़ोसी क्यों भी पता चले कि हमारे पड़ोसी बहुत पड़े लिखे हैं अरथा बहुत पड़ाकूं है ठीक है चले आगे बढ़ते हैं कोशन आप से दिया है कि आध्णिक हिंदी साहिती की पहली आत्मक्था के लेखक कोन मने जाते हैं? आध्णिक लागते हैं कि किस कभी को कभीं का कभी कहा जाता है यहाँ पर जवाब दीजे fast जवाब दीजेगा कि किस कवी को कवी allá का कवी कहा जाता है कवी हिंदी का पहला पत्रिंग में से कौनसा है हमने बहुत बार पढ़ाया आपको याद रहेगा कि हिंदी का पहला पत्र याद रेकिे रचनाय अगर याद करना है डेली का डेली आपको पढ़ना पढ़ेगा एक दिन रचनाय नहीं रटती है लेकिन अगर एक बार रट गए तो हमेशा बनी भी रहती है यह रा तो दिखे हिं रोटि का है यह आपका उदंत मरतंड है जिसके समपादक थे कानपूर के पंडित जुगर की सूर आगे बढ़ते हैं प्रेम सागर किसकी रचना है तो हमने बताया था कि जो प्रेम करते हैं वो क्या होते हैं लल्लू होते हैं देखो बहुत लोगों को हमारे ट्रिक पता भी है जो प्रेम करते हैं वो क्या होते हैं लल्लू होते हैं तो किस रचनाकार की पंक्ती है यहाँ पर जवाब दीजेगा तो देखे दसरत सुद्ध यह कौन सा होगा 63 नंबर में तो थोड़ा सा इस पॉइंट पर फोकस करिएगा 63 वाले में और देखे 63 का जवाब लगबख सभी का आ रहा है डी नंबर डी नंबर लेकिन तुलसी दास नह यह कभीरदास का होता है तो आपचान ंबर राईद बनेगा नोड कर लिजECा यहाँ पर यह कभीरदास का है ठीक है चले आगे बड़ते कोशन दिया गया है चिंटामड़ी किसका निवन्द संग्रा है याद रखे ओप्षन डी ओजज़ेगा राम चंडशुक्ल ऑप्षन यहां पर अंसर को लोग करिएगा चले सबका जवाब आए चले सबका आ रहा है यह नमर बिल्कुछ सही है 1893 में कासी नागरी प्रचानी सवा के स्थापना हुई थी यह नमर आपका राइट हो जाएगा आगे बढ़ते क्वेशन गया गया है इदत्रमम रचना जो है किसकी है यहां पर इद्धनम होता है वैसे इद्धनम हना तो याद रिखे इदत्रमम रचना किसकी है यहां पर याद रिखे इसका राइट अंसर हो जगा मैत्री पुस्पा की है किसकी रचना है मैत्री पुस्पा जिसको अप्शन ए है राइट हो जगा आगे बढ़ते हैं चंदरा चंदरायन के रचैता यहांस प्लावम dic geography को भलक करते हैं कौन रचैस बालकरश्ण भटका्वे चलिए यहांच पर oss Italian ऑफ भीम्लिए गषान्यांud? इतनी स्पीड में आप लोग रहते हों खी आराम करने का समाही नहीं लगता कि कम से कम थोड़ी से सांस ले ले चले फिर भी कुछ बच्चे कहते हैं सर और फास्ट सर जी और फास्ट ऐसा लग रहा है जिसे आर्मी की भागदोर लगी होई हो चले बताए यहां पर पूछा है उपन्यास तो आपका अंसर हो जगा ड़ी सव अजान और एक सुजान सव अजा किसकी है यहां पर आपका अंसर हो जगा आपका बी नमर मोहन दास नयम सराइ किसकी है मोहन दास नयम सराइ की है तो इस पॉइंट को भी नोट कर लिजेगा आगे बढ़ते हैं कोशन दिया गया है दिवेदी युग नामकरन किया गया अर्था जो दिवेदी युग पड़ा इसका नाम करण किया गया, किसके नाम पर किया गया था, दिवेदी युग नाम करण किया गया, किसके नाम पर, यहाँ पर याद रखे महा बीप साद दिवेदी करना है, आपको हजारिप साद दिवेदी नहीं लगाना है, हजारिप साद दिवेदी नहीं होगा, आप लोग ब सबसे पहले दिखाई पड़ी। आवार मसीहा जीवनी में किसका चितरन है ये पूछा गया है ये नहीं पूछा गया है कि इसकी रचना है किसने किया है हाना तो दीखे यहाँ पर आपका अंसर रोलेगा सरत चंचटो बध्याय की जीवनी है किसमें आवार मसीहा में किसकी जीवनी का चितरन है तो आपके सरत चटवध्याय का है option C बनेगा आगे बढ़ते हैं कोशन आप से दिया गया है कि अमी हलाल हल मद भरे सेत स्याम रतनार जियत मरत जुक जुक परत जहीं चितवत एक बार ये कभी किस कभी द्वारा लिखी का बिपंक्ती है ये पंक्ती है किसकी द्वारा तो रसलीन की है किसकी है रसलीन option आपका B हो जाएगा और अगला है पिता कहानी के जो लेखाक है इनमें से कौन हो जाएगा इसका right answer क्या जाएगा तो देखिए यहाँ पर अंसर आपका बन गया है काफी लोग दे रहे हैं लेकिन इस प्रस्ण क देखा जाये तो हर एक वीडियो में हिंदी साहित को कबर करा रहे हैं ताकि आपको Brenda का ये हमें किया है इसे परकार हिंदी साहित को भी धुआ धुआ कर दोगे ठीके मतलग अगर आप लोगों ने स्टार्टिंग किया है हिंदी पढ़ाई के लिए तो बेसिक की वीडियो देखते रहिए और डेली कडेली सभी को जय हिंद सभी को बंदे मातरम पसंद आया तो भी लाइक सेर कर दिया करें ठीके धर्नवाद गोड़नाइट सभी को